गाइस, आज हम लोग बनाने जा रहे हैं nenua ki kalonji. बहुत ही टेस्टी लगती है ये खाने में। तो नेनुआ सबसे पहले जब आप ख़रीदने जाइए तो ध्यान रखिए कि आपको यहाँ पर पतले पतले और सॉफ्ट नेनुआ ख़रीद करके लाना है, क्योंकि जब ये पतला रहता है तो इसमें जूस कम रहता है, जिससे कि कलौंजी बहुत ही टेस्टी बनती है। उसके बाद आपको इसका छिलका उतार करके तैयार कर लेना है। तो जैसे मैं उतार रही हूँ ऐसे छिलका आप उतार करके तैयार कर लीजिए। उसके बाद हम लोग नेनुआ में चीरा लगाएंगे। तो इस तरीके से आप आराम से चीरा लगा लीजिए। ध्यान रखिएगा कि दो पार्ट में नेनुआ नहीं होना चाहिए, सिर्फ आधे पार्ट में इस तरीके से चीरा लगाएंगे जैसे मैंने लगाया हुआ है। उसके बाद हम लोग यहाँ पर नेनुआ को छोटे-छोटे भाग में डिवाइड कर लेंगे। तो अगर नेनुआ बड़ा है तो आप तीन भाग में डिवाइड कर सकते हो या फिर दो भाग में। इस तरीके से सारा नेनुआ हम लोग कट करेंगे और तैयार कर लेंगे। उसके बाद फिर हमें बाकी की तैयारियां करनी हैं। तो चलिए अब आप लोगों को मैं बाकी की तैयारी कैसे करना है, क्या करना है वो बताती हूँ। तो सबसे पहले हम लोग मसाला तैयार करेंगे। मैंने यहाँ पर लिया हुआ है धनिया पाउडर, एक बड़े से बर्तन में निकाल करके सारे मसाले रख लेंगे। तो डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर यूज़ किया है मैंने, साथ में आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर ऐड करेंगे। इसी के साथ आधा चम्मच हल्दी पाउडर, और फिर हम लोग इसमें आधा चम्मच या इससे कम ज़्यादा किया जा सकता है लाल मिर्ची पाउडर डाल देंगे। आधा चम्मच अमचूर पाउडर डालेंगे खट्टा फ्लेवर के लिए, और आधा चम्मच नमक ऐड करेंगे। आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। ध्यान रखिए कि नेनुआ जो है ना पकने के बाद इसकी क्वांटिटी कम हो जाती है, तो नमक का यूज़ कम करेंगे। साथ में आधा चम्मच यहाँ पर मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट यूज़ किया है। साथ में इसमें हम लोग जो है दो चम्मच रिफाइंड ऑयल ऐड करेंगे। आप यहाँ पर मस्टर्ड ऑयल भी यूज़ कर सकते हो, यानी सरसों का तेल भी डाल सकते हो। अब हम सभी चीज़ों को मिक्स करेंगे। तो इसे हमें बहुत अच्छे से मिक्स करने की ज़रूरत है। तो मैं यहाँ पर थोड़ा सा इसमें पानी डाल लेती हूँ, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा रूखा रूखा लग रहा है और अगर हम इसमें ज़्यादा ऑयल डाल देंगे ना तो फिर ये हमारे नेनुआ से चिपकेगा नहीं, इसलिए थोड़ा सा इसमें पानी डाल करके इस तरीके से मिक्स कर लीजिए। आपको मसाला ऐसा होना चाहिए। उसके बाद फिर हम लोग एक नेनुआ को लेंगे और इस तरीके से जो हमने चीरा लगाया था ना उसे फैला करके अपनी एक जो है ना उंगली यहाँ पे रख लेंगे ताकि स्पेस बना रहे और उसमें हम लोग मसाले ऐड करेंगे। तो इस तरीके से आपको मसाला डाल करके रेडी करना है। बहुत ही सिंपल तरीका मैं आपको बता रही हूँ nenua ki kalonji बनाने का। तो इसी तरीके से सारा हम लोग तैयार कर लेंगे और उसके बाद जो है मैं आप लोगों को एक और तरीका बताने वाली हूँ जिससे कि आपकी nenua ki kalonji बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। तो चलिए अब आगे बताती हूँ। सबसे पहले एक बर्तन गर्म होने के लिए रख लीजिए और उसमें हम लोग ऐड करेंगे एक चम्मच मस्टर्ड ऑयल यानी सरसों का तेल। बहुत ही टेस्टी आपकी कलौंजी सरसों के तेल में बनती है।
उसके बाद इसमें हम डालेंगे एक चौथाई चम्मच हींग। हींग से बहुत ही बढ़िया सी खुशबू आएगी कलौंजी में, तो आप ज़रूर यूज़ करिएगा। साथ में आधा चम्मच जीरा ऐड करेंगे। गैस का फ्लेम लो रखेंगे और जीरा को अच्छी तरह से क्रैश होने तक पकाएंगे, मिक्स कर देंगे ताकि जले नहीं। उसके बाद जो मसाला हमारा बच गया था उसको हम लोग ऑयल में ऐड कर देंगे। गैस का फ्लेम लो रखेंगे ताकि मसाला जले नहीं। और साथ में हम लोग यहाँ पर थोड़ा सा पानी डालेंगे। तो जिसमें हमने मसाला मिक्स किया था, काफ़ी सारा उस बाउल में मसाला लगा था, तो उसको हम लोग वॉश करके डाल देंगे, मिक्स करेंगे। और यहाँ पर आप देख पा रहे हो कि कलर काफ़ी डल दिख रहा है, तो कलर के लिए यहाँ पर हम लोग इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, जिससे कि बहुत ही प्यारा सा कलर दिखने लगेगा। बिल्कुल ऑप्शनल है। अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। बहुत ही बढ़िया सी खुशबू आ रही है मसाले की, सोंधी सोंधी सी। तो मसाला तैयार हो गया है। अब हम लोग इसमें जो है अपना नेनुआ डाल देते हैं जो हमने तैयार करके रखा हुआ है। तो नेनुआ को भी हम लोग अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और नमक वगैरह हमने डाला हुआ है तो अब हमें डालने की ज़रूरत नहीं है। ध्यान रखिए कि अच्छी तरह से हमें मिक्स करना है, लेकिन नेनुआ टूटना नहीं चाहिए। ढक करके गैस का फ्लेम लो रखेंगे और छः से सात मिनट रख देंगे पकने के लिए। आपको कम ज़्यादा टाइम लग सकता है। तो यहाँ पर लगभग हो रहा है छः मिनट का टाइम। आइए चेक कर लेते हैं कि हमारा जो है नेनुआ की कलौंजी पक गई है कि नहीं। तो कुछ इस तरीके से कलर दिख रहा है और ये नेनुआ काफ़ी सॉफ्ट था तो इसमें बहुत ज़्यादा जूस नहीं निकला है, नॉर्मली जूस निकला है जो कि जल चुका है। तो अब ये एकदम सॉफ्ट हो गया है, बहुत ही प्यारा सा कलर हो गया है और नेनुआ हमारा पक करके तैयार हो चुका है। इसे हम लोग दाल चावल के साथ या फिर रोटी के साथ सर्व कर सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिएगा। मिलते हैं एक नई रेसिपी में। Bye guys.